हाउसिंग महिंगा हो जाएगा थड़ा वहीकल लोन महिंगा हो जाएगा और इसली दियूंक्स जड़े हागे बहुत ज़ाधा जड़े समाल पंदर दे उते का वर्क कर देने उना दे उते इधा रेट गेड़ा हैगा वदन जा रही है जदो इन्फलेशन रेट थले आ रहा फिर रहे पूर विट नहीं वादा है, जा जड़ा लोन रेज करके आदमी अपना वहिकल बनादा जा हॉसिंग बनादा है, वो दे लिए इक बड़ा बड़ा क्राइसिस खड़ा हून वादा है, वो तादी अगे वद सकता देश जे उठे प्रडक्शन वद है, जा उठे प्र ऑन दी अधर हैंड जो प्राइविट सेक्टर खास करके आज विले, 94 परसंट दे आज पास प्राइविट सेक्टर काम कर रहा है, उना दे लही बड़ा बड़ा क्राइसिस है, चारी परसंट ओधे जड़ा लॉस होया तास देन दे बिच, वो किना दा पैसा है, कुछ नी फार्क पैना, जदो चोटा मारदात है, उना पंजाब भी जगान दे कि जुगां भी चलिया जाती है, जिना दोहजार आठ तो इना ने लोन रेज की तासी उस विले, चार परसंट दे आसपास रेट आंटरस देगा, अज पच्ची तो ती परसंट दे खलास लेकन कुछ कराने ऐसे ने जिना दी बहुत जादा बदी है, बहुत अखास करके मेडिकल दे फील्ड दे जड़े लोग से बड़े कराने चाहिए, उना दी इमतन बहुत बदी है, साधी गवर्न्मेंट दी कंसेप्ट है, जे उक किसानी नो पैसा कोई छड़ दी है, ते उन लेकन कुछ कर से बड़े कराने जो पैसा देने खाड़ देने ते उन्हों अंसेंटिफ किया जानदा है, एक गल्द है इस शाब्द जड़े है गे शब्द जड़े जड़े है, एक गल्त है, साथिकाल जी आज जड़ी गल कर लगया ए, हार एक कर दे वस्ते जडरूरी होग यह उता पालिया उपलब्दी हैगी कि एक ऐसी लोन लेने या लोना दे वक्रे वक्रे ओफरने ते कोई ना कोई किसे ना किसे दे फिट आई यंदा है पर उदू बाद वी चहला आते हैं कि गल जदो अडानी या बानी राम दे कई कमपणियां बड़ीयां जदो खड़ियां ह खास करके कार वहीकल किस्तां ते लात रखे ने पर कदेत्या अनमार के देखेो बहुते समझदार ने तक हर पता हुगा क्योंकि जिर्दी पैसो और पीर पीया जन्दा है कि हर वारी किस्तां के वदन लागियां रैपो रेट जीदा ना हुआ है और रैपो रेट हैग यही चीज़ा है कि तो अड़ी देशी पाशा चे किस्ता आखर किन्नी बदूगी अजे इसे चीज़नों लेके गल करांगे क्योंकि आउनला समा बड़ा संकट पर यह ते लोन आला वास्ते खास करके बड़ी समस्या खड़ी हो सकती है सारा स्ट्रक्चर इक तुझे ना पर पूरा सिस्टम ते जदो गाला हूं दिया तो अड़े तक कर जा मेरे तक कर ता लगदा भी जिनने हार वारी जड़ा रेपोरेट बाद रही है भी थोड़ी केस्ता बद नहीं है कि सब पहला ज मेरी साची कल सारे दरश्कान थोड़े तुड़े तुड़े तु बहुत इस इस्टम पूरेश प्राइश नहीं करें दो एगए तुड़े तुड़े बीड़े तक कर दो जड़े को बिर्टादे नहीं आ लेदे ते विजार किता है भी एगए बीड़े बीड़े प्रप्राइट वी आरे यह जो हूं प्रेजन शेनारियों यह जो आज रज रगए वोदा जड़ा इमीजिट इंपक्ट की होन जा रहा है. MSME, Micro, Small, Medium, Enterprise, जड़ियां वह गियां, उनाँ दे उते सारी यह दे इदा लोन रेट जड़ा हैगा हो वदेगा. हाउसिंग महिंगा हो जाएगा, थड़ा वहिकल लोन महिंगा हो जाएगा, जड़ी यूंट्स जड़े हैं कि बहुत जड़ा जड़े समाल पदर दे उते का वर्क कर देने, उना दे उते इदा रेट जड़ा हैगा हो वदन जा रहे है. हरानी दिगा लेदे भी चिक एह है कि गौवर्मेंट ने का लिए यह दे अनौस कीता है कि इनफलेशन रेट 5.4 तो काटिके 5.10 हो गया है. एक कॉनमी दी समझ रखन वाले लोग इस चीज़नों अंडरस्टेंड कर देने, कि जड़ो इनफलेशन रेट थले आ रहा होए ते फिर रेपो रेट नहीं बद दे और बदाने भी नहीं जाई दे. इनफलेशन ये कंट्रोल दे विच है, मुझूदा सरकार दे लगी एक बड़ा बड़ा क्वेस्चन खड़ा होंता है कि ए रेपो रेट क्यों वद या? रेपो रेट बड़ा है ते ए दे नाज जड़े है गया सारें दे सारे लोन जड़े हो वदन गे और किस भी बड़ेगी ए अंडर्स्टूट है. सवाल है कि देश दि जड़ेन दी और कोन वदन वरग जड़ा मदुड़ मैं या लेयर बर गऊ है उन्हां दी रीपेमेंट कपैस्टी की है की ओ दे वेच अनादी कि वेज शीम निक्रीज हो रही है जान दी रीपेमेंट करण दी कपैस्टी कि में बड़ा माग ज़ी-सınd तो बड़ी गाले है कि NPA वदन दे ज्यादा चांसस नहीं है। जिड़ा मद्यम पर गया है जिड़ा लोन रेज करके आदमी अपना वहिकल बनादा जा हाउसिंग बनादा है। उदेले ही बड़ा बड़ा क्राइसिस खड़ा हून वारा है। एजुकेशन नो एफेक्ट करेगा। एफेक्ट करेगा। सुवाल तो एक प्रोड़क्शन के में वदे। लोगान या वीजिस के में वदे। उन्हादेन आल जदो थड़ी वीजिस वदेगी। फिर उसे रेशो दे बिच जड़ी इंस्टालमेंट टॉलरेट बढ़ दी है। लेकिन इना हलाता ने वी जो आज दे हलात ने जो मैं महसूस करदां कि एदेनार आम जानता दे उते क्राइसिस आएगा। और बेंकिंग इंडिस्ट्री दे उते वी एदा क्राइसिस आएग्यां सुभावनावां तेज रही है। और एदेच देखिए कि एक ता एवी दास्तियों की एनी कुछ जरूरी हैगा भी रेपरेट बद गया है कि ते लोकान लोगे भी ऐसी ता लाय रखे ने जाल सानुता की फरकमना है। जिन्दा ने लेर रख या इनदेवी बदना नंबर दो दे अडानी ना जो दो गल करिये चलो अडानी तेक नाम आ गया भी जार चर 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 च च वे दिवेचे रहन जो तो बड़े-बड़े चुँञर चाल रहे ने इह लोका हमेशा सवार रहनदा कि आखर करियार बदन थे नाल थोड़ा जाग शोटा जाग वर्गे भी है जनादे कोड़ डिपॉजट्स पहने भेंका देगा है खासकार के सैलिडी क्लास जड़े गौर्मेंट जड़े रिटैर लोग ने जनादे फंड्स ने उनादा एफडी दा रेट भी बदेगा लेकन उस रेचोंच न अधनादे पैसा हो रहे है का शर्कूलेशन देज तो इस चीज है कि फेजड़ा जड़ा इंपक्त नादे तुसी दूसरी कल की ती है कि अदानी धी अधानी फेक्टर जड़ा जड़ा ओगे लोग सामने आया है तो जरुड़त है कोई भी प्रड़क्टिविटी बेस्ट जड़ी है गिया हमेशा ही एकॉनमी देली चंगी हुंदी है वो तादी अगे वद साकदा देश जह उत्थे प्रड़क्शन वद है और उधे नाड अगे उधी डिस्रिबुशन प्रॉपर हुंदी है जॉब क्रियेशन उना देवेच किनी है वो मैटर करेगी आज मिशिनरी जो को बाद रहा है जॉब्स कंपेटिवली काट रही है ने इवर बड़े अदारे भी तुसी जूम तक हर जगादे होते माइक्रोसॉफ्ट सारे ने लोग को ते भी रीटरेंजमेंट हो रही है दुनिया देविच रसेशन वाल ने बाद रहने जॉब्स काट रहने ते फि वो अल्टरनेटर बोदा की पैदाकार देने उनना दे सामने की है यह वक्त असेगा शायद कुछ हाथ तक गौर्मेंट सेक्टर देविचे काम करने जो वाले एंपलोई यहनू टॉलेट कर सकान बट ऑन दी अदर हैंड जो प्राइविट सेक्टर चास कारके आज विले 94 प रिपेमेंट शेडूल चेंज हो जागी दुझे पास एक हदिशने के जड़े बैंक का दे लोन है उना दे उत्ते भी इस ता बड़ा माड़ा असर पैसकता है अदानी रेश्यू ते तुसी गल कीती है मैं गल कहने काना कई लोकानू यह शंका है चाली परसेंट ओदे घ्या पैसा बेस सोच दे लिए एफ, बहुत बड़ा था नहीं फेवार नहीं लोकानू फार्क पैना। आपना बंदा रोल अदा करें। गौर्मेंट नों चाहिदा है कि एधी इंडिपेंटेट एजन्सीज दे थूरू एधी एसेस्मेंट करवाए कि वकी एधी वर्थ की एवैलियू दी। किसे वर्गनों को भैदा देसदा हुए मैं समझा कि देश दा बड़ा बड़ा नकुसान हो जाएगा। देश नहीं बाच पाएगा। एह हो जाए हलात तां देवेच जो आनवाले देना देवेच अदानी ग्रूप दियां वदेशा चो देनदारियां ने जो लोन्स फॉरू देश eles कीते होई दे कोड़ा बड़ा बड़ा वादन सामने आ लगा रहे है वहाँ बदिशा लगेतर रान Do your wish और चाहस गोंने मैं सानुकिश पहे ऐगा पाएगा हो जो रीपेमिंट नहीं गी होई होएग तो जडेना जडे़ि थवान प्रदेना देवेच जडरी गॉमन् पैसा जड़ा है गा ज़े बढ़िया कंपनिया रेज कार दिया ने उदे को पैरामीटर्स ने उदे कंट्रोल ने जे उद नहीं हुंदे ता उदे ना होर बड़ा क्राइसिस पैदा हो जाना. अगले साल जड़ा दोहजार आठतों इना ने लोन रेज की तासी उस विले चार परसंट दे आसपास रेट रूंटर्स जगा अज पची तो ती परसंट दे खलाफ रेट चला गया है उदे देनदारियां किवे चुकाएगा अधानी ग्रूप एक गौर्मेंटर्स नो हूँ क जाई दिया है ओधी पारलिमेंटर्स कमेटी करें रिजर्ब बंक करें गौर्मेंट अफ इंडिया करें ओधी इंडिपेंटेंट जदो तक एदी इन्वेस्टिकेशन नहीं हुँदी लोकां दे सामने बहुत बड़ा क्राइसिस खड़ा रहेगा इदे ची पूर्दास दो क आप यह में फंडा है कि असली ज़देखे कपनी अंधने चलानी भी माडी नहीं लगदी काटा उनूं भी नहीं नहीं हागज आखर कर सारा चौल कल किते जान देने है जड़ा ज़दा है वी आखर कर जी आखर कर जी इनूं मृत तरसी पहे देते करते चलो ताब चार पैजी किती जावे ते ओदे गड़ वड़ होंदे हमेशा चांसस रहें देने। फिर जदो एक हुर चीज जाए दिना जूड़ी होई जे एहो जी सीचुएशन दे बेचे जड़िया जड़ी गिर्द गाली निगा हुंदी है। वह अन्वेस्टर्स जड़े बैठे हुं लोकान दे नगाहां दे विच जड़े जांदी है ते वह कई बार शेयर बहुत जमीनते भी डिख देने। उन्हों फिर वल्चर इन्वेस्टर्स जिन्हों सी कहने हैं उन्हों ग्रैब करते दे। ओधा फैदा उठा दे दे। जमे के पास दे विच भी होया कई वड़ियां पैला शेयर दे कीमत उपर चुकुणी ले जाना उठाली जाके सारा बेच देना फिर उन्हों विड़ा कर जाना फिर उठाली डेगना शेयर आपने ड़ून दे विच भी बहुत सारी अकामपी नहीं बहुत सारा पैसा बनाया कि ते इस केस दे विच कोई इस तरह दी मैनु सटेवाजी टानी है एस ज़ servants करने जाने बहुत जादा जाएडा जेड़ा ऑी ज़ेड़ा लून सिस्टमा रोटेशन जड़ी है की है ओ किते रांग प्रसेस देवाच टानी बढ़ी लून ता possessed piss किस जाल रहाई इस सदिंफ ड़ूक चाल रहाई लून खिथे हो ती दूसरा लोन होया दूसरे दिखेंगे तीसरा बने थे चौत्हा बने दुनिया दे वेचे तखो सामने यह लोकाँ दे पर जे कोई 14 साल पेला 2014 चेसों में नंबर ते कोई व्यकतिसी गा जे वाज दुनिया दा दूसरा जब तीसरा रिचेस्ट आदमी बढ़िया ते ओधे उते अच्छी गाल है बढ़ना चाहिए दा पर इनी स्पीड देना बढ़िया ओधे किते ना किते कोई ना कोई इन्वेस्टिकेशन मंग कर दी है समा मंग कर दा जो इंडिकेशन होन तक मिलेने जा जिदे पिछे जनिया शेल कंपनीज ने उतानी कम कर रही है बदेशा दे बिच्चों ब्लैक मनी किते वाइट हो कितानी अंदर आ रही तो बात कुछ जुड़िया होया है एक लोका नो इस इमान दारी देना मजूदा सरकारा नो मैं सामझ दा एदे उते बड़ी कलर्टी होनी चाही दिया है इन्वेस्टिकेशन होनी चाही दिया है एक्चुल पिजिशन दा पता लगे तांके किसी होर कंपनी दा कोई बड़ा नुपसान ना हो जाए आज एदे विच्चों फेथ लेया होया दूसरिया कंपिया नो भी मार कर सकता है जे ए फेथ उठता है ते जो एफ आई दे बड़ेशी फांट्स दे रस्टे एंडिया ले खुले ने जो फांट्स आ रहा है ने ते इन्वेस्ट होन गे उना दे उत्ते भी किते ना किसी तरह दी कोई चोट वज सकती है एक ख़शे रहान वाले देना दे पर एदेच जे दवारे अपने आम लोकां ते आजी ए ता आम लोका नो जे में हून लोन ते लोन जे हर एक बंदे नू हुंदा भी जे कर एसमान पर पहले दा एसी भी तो बट वड़ी कुछ से चीज़ी नीड है ता बंदा लोन अपने लोकां दा स्टक्चर तो लोग का लोग किते हिलू इस पूरी सिस्टम लेह कि को कि तो आजी तो आजी प्राइवेट इंकम प्राइवेट जाब इंकम है उदे चोहीघल ओध बदनी है ने कि कॉम्पनी एदा कोई भी बड़े तोरते नी बनाओ थी फिर आखर 2008 दे विच शायद पीच दंबरम सिखा उसने पार्लिमेंट दे विच एक अनाउंसमेंट कीती सिगी जदो एक क्राइस्ट आया रसाइशन शुरू है अमेर्का दे विच जिते लेमन प्रदर्स बारगे जड़े टॉप दे बेंकर दुनिया दे जड़े लोका नो अडवाइ सेट्र बेंक से लिच अडवाइ को जड़े लोकान सेविंग्स पंड पहने टाफ टाइम दे ले गरीब तो गरीब आदमी भी अपने ले कुछ पैसे बचा के राख दा बैंकर दे विच अगे ग्रोत हो यह सारे जिनने देश देविच प्रजेक्ट लगे ने ओधे चुरु पर भाइ दे लोन दे होते ही सब कुछ साथा चले जानना, साड़ी जड़ी अगले महने तो पहली तरीक तो बंद हो जाए, ति फिर उट अखी होएगा, क्राइसिस की होएगा, फिर जितों आ रही है, उसारे सारे यूनिटों ता इफेक्ट होंगे। यही ही फर्क रिया, हुन सब तो बड़ा खत्रा जड़ा है, हो है रसेशन था, आनवाले साल देपच रसेशन दिश रहा फिर, 6.5 GDP गल कर देने, अगले साले 6.4 प्रडेक्ट कर रहे ने, यहा मतले GDP काट रही अगले साल, जी काट रही है ते फिर साथे क्राइसिस आईगा, इंप्लाइमेंटरी जिनरेट होएगी, जे जे जोनिटरी लगनगे, पैसा नहीं होगा, सर्कुलिशिंच नहीं आएगा, इंप्लाइमेंटरी जिनरेट होएगी, तो यह लोकादी आमतर के में बड़ेगी, एक बड़ा बड़ा क्राइसिस है, आस वेले संबल के चलने दे जाई दिया है, नहीं ए रिवर्स पुष मारेगा, इसा नेगटिव इंपक्ट जाएगा, आम लोक जड़े ने, उना दे जड़े हगिया है, परचेजिंग पापर भी कटेगी, रीपेमिन कपैस्टी भी कटेगी, और ओदे नाल एकॉनमी नो भी क्राइसिस देवेगी, लोन लेंड करनी काट, लोन जरूरत दे लेंदे सी, गल लागी कि विदेशी सिस्टम दे वेचो ही है भी उना ने, शुक्रवार तक दा हुंदा भी शुक्रवार नो जदो आए ता समान पूरा पारता, फर जब जड़े नाले समान लेंदा, भी हफता है चलूगा, फिर पै जड़े गी है के डिशिट बज्ट हमेशा प्रड़क्ट परपजली जूज होने चाहिए दे ले, जड़े प्रड़क्शन नहीं वाद दी, नमे उनुट्स नहीं लग दे, जड़ी साधी गवर्मेंट दा मेजर पार्ट जड़ा हैगा, कैपिटल दे उते एक्स्पेंट्च देने हैं, जड़े उस पासे वाद देने हैं, तो देनाल जड़ा है काना प्रड़क्शन नहीं वादा, उद्रा नुक्सान दा सुसाइटी दा, जड़े लोगा नू इस पासे वाद दोरना चाहिए दा है, जड़े नाल नमे यूनिट लगण, लोगान इंप्लाइमेंट ज जरूरत है, लोड़बान दे लोगान, जना जरूरत है, उननो इस फसल्टी मिलनी चाहिए दिया है, जड़े अफोड कर सक देने, उननो इस जड़ा हैगा, अपना मैक्सिमम टेक्स पे करना चाहिए दा है, खासकार के, ऐस वेले हिंदुस्तान दी जो प्रिस्थिदी होई है एक परसेंड लोग गांदे को जदो चाली पर तान कठा हो जाए तुसी किमेस हो साकते हो के अपर कलास जड़ा अपर स्टेटा कार्पोरेट कराने हैं दा टैक्स जड़ा है गा बदर दी बचाय कटे यो ओ सिंप्टम ठीक नेंगी उत्थे टैक्स उननों होर करना चाहिए जे क्राइसिस दे बिच पिछले को समय दे बिच जे लोग गांदी आमदन कटी है कोवर्ट दे पीरिड दे लेकन कुछ कराने ऐसे ने जिना दी बहुत ज़्यादा वदी है बहुत ज़्यादा खास करके मेडिकल दे फील्ड दे बिच जड़े लोग से बड़ ज़खाने और इबी आजिए उना यह उना बहुत बादी है जह उना इस देश देशनी एकानो मिरी ग्रोथ वास्टे हार टैक्स पेक करन दे ले यह तार होना जाया है दूसरी गल सड़ी गवर्मेंट दी इक नचेप्ट अनुन दे जाए जाना एं पैसा को जड़ दि़ द जड़ी है कि शब्दन दा हेर फेर जड़ा है कि एक गल्ट है सही मेन आदे विच ऐसे वेले एगरी कल्चर दा भी बड़ा पार्ट जड़ा है कि वड़े करानिया दे को जा रहा है जे सुरूप बेनिफिट जाना चाहिए उन नहीं मेर रहा है सो मुक्दी काल मैं करना मेन ऐस विले जड़ी सीचुईशन है गिया है इंप्लॉइम्मेंट जनरेट कि में होगे है दो अदारे ने साधे हिंदोस्तान दे विच जड़े उत्ते गौर्मेंट नो मैक्सिमम त्यान देना चाहिए था हेल्थ एजूकेशन वो पबलिक सेक्टर चाहिए गोर्मनेंट सेक्टर चाहिए और टेक्स द्या देरा बणाना चाहिए था है खास कर के अppर कर बूर्परेकर ने वड़े क्लास है ओना दे विचो टेक्स दी पर अज़िक ज्यादा होनी चाहिए है टेक्स आएगा फॉंड होनल के डवेल्मेंट लगेगा नहोन ये ज़िए फांड नहीं होनके ते फिर डिवेलमेंट भी नहीं होएगी इसानु सारे हैं समझना चाहिए है हर बंदा ब्यक्ति आज जी एस्टी टी फॉर्म लिच हर बंदा मैकसिमम पेकर रहा है और जिननी जिनी किसी इंकम बदे की ओधे अकॉर्डिंग लिओ बदना चाहिए है टेक्स भी बदना चाहिए है ते देशनी डिवेलमेंट भी होनी काई दिया है क्योंकि ये चीज़ां इसलिए समझन लिजरूरत पैजन दिया है कि जदों हून जड़ा जेकि ये सिच्वेशन बड़ी अलार्मिंग सिच्वेशन है वह इस करके है क्योंकि समझन दी लोड अगेनू सिस्टम बदिया चालदा रहेंदा पर उदे नाड़ना रहे है वी जड़ी इन्ने करोड जनता विठी है आखर कर उनू लेके तुसी कहजी जिम्मेदारी साम रहे हो ते जिया अगेन बार रहे हो पर दुज़े पसे है अभी आम लोग कां तो हुने के गला समझ ल अगेन चंगा है क्योंकि एजड़ा रैपोरेट बाद दा तो पर हर बारी सिस्टम हलोंदा थोड़ी तनका उन्नी नी बाद दी जिन्नी स्पीड दे नाड़ा रैपोरेट बाद रहा